Welcome students, आज हम पढ़ेंगे Honeysuckle class 6 की बुक में एक पोएम है where do all the teachers go, means कहाँ जाते हैं सारे teachers. सो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, या फिर कोई भी डाउट हो, कोई भी सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में उसको लिखना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं इस पोएम में है क्या। अब ये जो पोएम है where do all the teachers go, इसके राइटर कौन है? peter Dixon. तो उन्होंने क्या किया है, एक बच्चे की तरह, एक बच्चा जैसे सोचता है उन्होंने वैसा ही सोचकर इस पोएम को उन्होंने लिखा है। तो देखते हैं इसमें है क्या। For a little child a teacher is special. It is difficult for a small child to think of his or her teacher as an ordinary person. तो किसी भी छोटे बच्चे के लिए या बच्चे के लिए उसका जो टीचर होता है वो बहुत स्पेशल होता है। तो उसके लिए ये डिफ़िकल्ट हो जाता है ये सोचना कि वो जो टीचर है वो ऑर्डिनरी है, एक सिंपल पर्सन है। ये सोचना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। तो देखते हैं इस पोएम में एक्चुअल में है क्या। Where do all the teachers go when it's 4 o'clock? Do they live in houses? And do they wash their socks? तो पोइट क्या कहते हैं कि ये जो teachers है ये कहाँ जाते हैं 4 बजे के बाद। अब उनके शायद ये होता था, उनके स्कूल में 4 बजे छुट्टी होती थी। जैसे आप में से भी कुछ बच्चे होंगे जिनके 2 बजे छुट्टी होती है, 12 बजे छुट्टी होती है, शाम के 6 बजे छुट्टी होती है। तो शायद पोएट के वहाँ पे 4 बजे छुट्टी होती थी, इसलिए उन्होंने 4 बजे कहा है कि छुट्टी के बाद आखिर सारे teachers जाते कहाँ हैं। Do they live in houses, क्या वो घर पर रहते हैं या घर में रहते हैं। And do they wash their socks, क्या वो अपने मोज़े धोते हैं या सॉक्स को धोते हैं। Do they where pyjamas, क्या वो पजामा पहनते हैं। And do they watch TV, क्या वो टीवी देखते हैं। And do they pick their noses the same as you and me, क्या वो अपने नोज़ को पिक करते हैं, मीन्स वही नाक में उंगली करना इस टाइप से। तो नोज़ को पिक करते हैं जैसे कि आप करते हैं, मैं करता हूँ या मैं करती हूँ, क्या वो भी करते हैं, वो teachers भी करते हैं। Do they live with other people, क्या वो दूसरे लोगों के साथ रहते हैं। Have they mums and dads, क्या उनके भी मम्मी पापा है। And were they ever children, क्या वो कभी बच्चे थे। And were they ever bad, क्या वो कभी बुरे थे, मीन्स वो कभी शैतानियाँ किया करते थे।
Did they ever never spell right? Did they ever make mistakes? Were they punished in the corner if they pinched the chocolate flakes? क्या वो भी गलत शलत बोला करते थे? क्या वो भी गलतियाँ किया करते थे? क्या उनको भी पनिशमेंट मिलती थी घर के या रूम के किसी कॉर्नर में खड़े हो, हो जाने के लिए? मतलब मम्मी पापा दादा दादी कोई भी उनको पनिश करते थे कि उन्होंने जब एक पिंच लिया चॉकलेट फ्लेक से। तो कभी ऐसा होता था कि कोई गलती की और उनको punishment milli? Did they ever lose their hymn book? Did they ever leave their greens? Did they scribble on the desk tops? Did they wear old dirty jeans? क्या उन्होंने कभी अपनी हिम बुक को खोई है? कभी खो दिया है उन्होंने? क्या उन्होंने कभी अपने ग्रीन्स को छोड़ा है? अब यहाँ पे ग्रीन्स जो है, यहाँ पे ग्रीन्स है वेजिटेबल्स को कहा गया है। जैसे आप, मैं या बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि जैसे चाउमीन दिया या कुछ और दिया जिसमें हरी सब्जियां होती हैं, जैसे मटर ले लो, पालक या फिर बीन्स, ये सब कुछ प्लेट में छोड़ के बाकी सब कुछ खा लेते हैं। तो क्या वो जो teachers, उन्होंने कभी ऐसा किया है कि वो अपने प्लेट में वही हरी सब्जियां छोड़ के बाकी सब खा लेते थे? क्या उन्होंने कभी डेस्क के ऊपर लिखा है? स्क्राइबल मतलब खुदाई करना, मतलब पेन से या पेंसिल से लिखना, जैसे आप लोगों ने लिखा है या लिखते हो, मैं भी अभी भी लिखती हूँ या मैंने भी कभी लिखा है स्कूल टाइम में। तो क्या वो ये सब कुछ किया करते थे? क्या वो भी पुराने जीन्स पहना करते थे, पुराने गंदे जीन्स को? I will follow one back home today. I will find out what they do. Then I will put it in a poem that they can read to you. तो मैं क्या करूँगा, एक काम करता हूँ, आज मैं उनमें से एक को फॉलो करूँगा और फिर देखूँगा, ये ढूंढूंगा कि वो आखिर करते क्या है। फिर मैं उसको एक पोएम की तरह लिखूँगा और फिर जिससे कि वो आप लोगों को ये पढ़ा सके। तो यहाँ पे जो पोएट है peter dixon, उन्होंने एक बच्चे की तरह या एक बच्चे का सोच जो है, उस बच्चे की सोच को लेकर उन्होंने इस पोएम को बनाया कि बच्चा ज़रूर सोचता होगा। अगर बहुत बच्चे हैं स्कूल में, अब सभी बच्चों को कोई ना कोई टीचर ज़रूर पसंद है कि हाँ ये टीचर वो अच्छे से बोलती हैं या बोलते हैं, वो अच्छा लिखवाते हैं, उनकी हैंडराइटिंग अच्छी है, इस टाइप से किसी ना किसी बच्चे को किसी ना कोई टीचर पसंद है।
तो उस टीचर के बारे में या फिर बाकी teachers के बारे में वो बच्चा ज़रूर सोचता होगा। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और साथ में इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, इस पर कमेंट करना ना भूलें ताकि आपके फ्रेंड्स को भी बेनिफिट मिले इस वीडियो से, तो उनके साथ शेयर कीजिए। और कोई भी सजेशन हो या कोई भी रिक्वेस्ट हो या आपको कुछ अच्छा लगा हो या कुछ कमियां लगी मेरी वीडियो में तो आप वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो फिर इसमें समरी क्या है एक बार देख लीजिए, इसमें है क्या आखिर कि वही क्या peter dixon ने कहा है कि मतलब एक बच्चा या कोई भी बच्चा सोचता है कि उन एक्चुअली उनके लिए तो टीचर स्पेशल होते हैं, तो उनके लिए ये मुश्किल होता है कि हाँ वो भी हमारी तरह ये नॉर्मल इंसान है, हमारी तरह सारे काम करते हैं, तो वो आखिर जाते क्या हैं चार बजे के बाद, कहाँ जाते हैं, क्या उनके पास भी घर है, क्या वो भी अपने मोज़े धोते हैं, क्या वो भी पजामा पहनते हैं, क्या वो भी टीवी देखते हैं, क्या वो भी अपने नोज़ को पिक करते हैं जैसे आप करते हैं, हम करते हैं, क्या वो भी करते हैं, क्या वो भी दूसरों के साथ रहते हैं, क्या उनके पास भी मम्मी पापा है, क्या वो भी कभी बच्चे थे और हमारी तरह शैतान थे, क्या उन्होंने कभी ऐसा हुआ है कि गलत किसी वर्ड को प्रोनाउंस किया है या स्पेलिंग गलत लिखे हो, कभी ऐसा हुआ है, क्या वो भी गलतियाँ किया करते थे, क्या उनको भी पनिशमेंट मिलती थी जब वो चॉकलेट फ्लेक्स से थोड़ा सा पिंच करके ले लेते थे तो कोने में उसको पनिशमेंट के तौर पर खड़ा कर दिया हो, ऐसा कभी हुआ है? क्या वो भी अपने हिम बुक को खो देते थे कहीं और फिर खाना खाते वक्त वो भी अपने ग्रीन लीव्स या फिर वेजिटेबल्स जो भी प्लेट में है वो छोड़ के बाकी सब कुछ खा लेते थे? क्या उन्होंने कभी ऐसा किया है कि डेस्क के ऊपर लिखा है पेन से, पेंसिल से या किसी और चीज़ से? क्या वो भी हमारी तरह पुराने गंदे जीन्स को पहना करते थे? तो मैं एक दिन ज़रूर फॉलो करूँगा, आज ही फॉलो करूँगा कि आखिर वो करते क्या है, मुझे जानना है। और फिर मैं उसको एक पोएम में लिखूँगा जिससे कि वो आप लोगों को ये पोएम पढ़ा सके कि हाँ teachers ये ये किया करते थे। I hope students आप सब कुछ समझ चुके हैं, मतलब सब कुछ मतलब वही जो मैंने कहा है, तो आप सब समझ चुके हैं वो सब कुछ। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें।